सहरसा में एस बी आई बैंक के लॉकर से एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए की सोने की हुई चोरी। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं बिहार के सहरसा जिले से, जहां पर सहरसा जिले के बैजनाथपुर स्थित एस बी आई शाखा से एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए की सोने की चोरी का मामला सामने आया है। बता दें कि बैंक की शाखा में बैंक कर्मी से मिली भगत से सत्ताईस सौ दस ग्राम की सोने की चोरी की बात सामने आ रही है। वहीं इस चोरी की घटना को लेकर बैंक मैनेजर ने आउटसोर्स के कर्मचारी पर चोरी का आरोप लगाकर बैजनाथपुर ओ पी थाना में मामला दर्ज करवाया है।
बैजनाथपुर स्थित स्टेट बैंक के ब्रांच से लॉकर से इसके सफाई कर्मी उमेश मल्लिक द्वारा चोरी कर ली गई है, जिसकी कांड दर्ज करके अनुसंधान जारी है।
क्या चोरी की गई है लॉकर?
उसमें कुछ गोल्ड वगैरह जो लॉकर में रखा हुआ था उसी की चोरी बताई गई है।
तकरीबन कितने का होगा वो गोल्ड?
वो तो एनालिसिस करने के बाद बैंक वाले लोगों ने बताएगा, कोई दिक्कत नहीं।
तो इसमें कौन जो मल्लिक जी हैं वो हैं आरोपी या फिर और बैंक के कर्मी भी इसमें शामिल?
इसमें और अज्ञात लोग भी है, देखते हैं इन्वेस्टिगेशन के बाद पता चलेगा इसमें किस किस लोगों की संलिप्तता है। जिनकी भी संलिप्तता होगी वो जेल जाएंगे।
Thank you.
नहीं, ये लॉकर नहीं है, ये बैंक के सेफ बैजनाथपुर ब्रांच में हमें पता चला, दस तारीख को हमें इन्फॉर्मेशन मिला कि यहाँ पे रेगुलर चेकिंग के दौरान और ग्राहक जो अपना आभूषण रख कर के लोन लेते हैं तो वो अड़तालीस पैकेट वो था कुल शाखा में, और जब उन्होंने चेकिंग में गया तो वो उन्हें वहाँ पे मिसिंग पाया। तो जैसे हमें खबर किया, मैं पूरी टीम के साथ अपने सी एम कंप्लायंस और जितने भी हमारे जो भी अधिकारी यहाँ पे थे सब वहाँ पे गए और इमीडिएट हम लोगों ने वहाँ थाना को इन्फॉर्म किया। दस की बात है ये, दस तारीख की, और थाना को जैसे खबर की वहाँ से एस एच ओ तो इमीडिएट अपने टीम के साथ आए और उन्होंने अपने अधिकारी को भी ऊपर डी एस पी साहब को भी बताया और तुरंत कार्रवाई करते हुए हम लोग एफ I R दर्ज किए और जो भी उसमें जहाँ जिनकी जवाबदेही बनती थी तत्काल ज्वाइंट कस्टोडियन उसको इमीडिएट इफेक्ट से उसको सस्पेंड कर दिया गया है, उस ब्रांच से उसको हटा दिया गया है। जो भी वहाँ पे लॉ कुक था उसको इमीडिएट तुरंत हम लोगों ने उसको चेंज करा दिया। शाखा में भी बाहर से हम लोगों ने जो भी चाहे ऑफिसर हो या अवार्ड स्टाफ हो उसकी पदस्थापना कर दी ताकि किसी भी ग्राहक को कोई दिक्कत नहीं हो। और चूँकि ये टोटल वहाँ पे अड़तालीस पोटली थी जिसमें सत्ताईस सौ दस ग्राम लगभग सोना वहाँ पे था, इसमें किसी भी ग्राहक को एक पैसे की भी कोई क्षति नहीं होगी, इसकी केयर बैंक करेगी और आगे की कार्रवाई बैंक तो कर ही रही है, साथ ही साथ प्रशासन भी काफ़ी चुस्ती के साथ इस पर काम कर रहा है।